सो गाइस आज जो है फ़ोन है मेरे पास ओप्पो का, oppo a15। सो दोस्तों, ये फ़ोन जो प्रॉब्लम है वो डेड है और डेड कंडीशन में फ़ोन है। तो चलिए, जैसे कि मैं यहाँ पे बैटरी कनेक्टर पे चेक कर पा रहा हूँ तो यहाँ पे किसी प्रकार का शॉर्ट नहीं है और रीडिंग भी प्रॉपर आ रहा है। बट इसमें मैंने चेक किया है, इसमें शॉर्ट दिखा रहा है, ये यहाँ पे नहीं दिखा रहा, लेकिन अभी हम आपको दिखाएंगे कि कौन सा लाइन यहाँ पे शॉर्ट दिखा रहा है। सो गाइस, मेरे पास जो ये फ़ोन आया है ये इसी कंडीशन में आया है, किसी रिटेलर का है और ये फ़ोन जो है शॉर्ट है। चलिए, जो इसका जो चार्जिंग का सेक्शन है उस पे हम यहाँ पे चेक करेंगे और इधर जो है पावर आईसी उस पे भी रीडिंग लेंगे। सो गाइस, यहाँ पे हमारा पावर लाइन है we bat का और ये सीधा जाके हमारी चार्जिंग आईसी है बी क्यू, इसमें इन हो रहा है और फिर इससे जो निकल रहा है वो है हमारा वी पी एच लाइन। तो जैसे कि हमने यहाँ पे वी पी एच लाइन को चेक किया तो यहाँ पे देख सकते हैं शॉर्ट दिखा रहा है। ये देखिए गाइस, यहाँ पे जो we bat V P H का लाइन है वो शॉर्ट है, फुल शॉर्ट है। और ये वी पी एच का लाइन सीधा जा रहा है हमारे पावर आईसी की तरफ, ठीक है। उसके बाद में ये काफ़ी सेक्शन में जाता है, नेटवर्क सेक्शन, ग्राफिक, लाइट, इन सभी सेक्शन पे जो है ये जाता है।
सो गाइज़ आप जैसे कि सोच रहे होंगे कि यहाँ पे वी पी एच लाइन पे फोर वोल्ट हमने डीसी मशीन से करंट देंगे तो यहाँ पे कोई पार्ट हिट होगा, ठीक है, लेकिन ऐसा इस फ़ोन में नहीं है। मैंने यहाँ पे वी पी एच लाइन का जो है फोर वोल्ट डीसी मशीन से लगा के देखा है, बट एम्पियर ले रही है डीसी मशीन, ठीक है, लेकिन यहाँ पे कोई भी पार्ट हिट नहीं हो रहा। यहाँ पे कोई capacitor, network section, power section, charging section, यहाँ पे कोई भी पार्ट ऐसा हमें जो है हिट बिल्कुल भी नहीं कर रहा, ठीक है। तो इसको हम कैसे फाइंड करेंगे? सो गाइस इसको हम यहाँ पे रोजिन तो रोजिन से नहीं निकालेंगे शॉर्ट, क्योंकि यहाँ पे कोई भी पार्ट हिट नहीं हो रहा है, तो रोजिन लगाने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो इसमें ये होगा कि हमें आईसी वगैरह ये निकाल के फिर चेक करना होगा। तो फर्स्ट जो हमारा जो वीपीएच जो जनरेट करता है वो ये चार्जिंग बी क्यू आई सी है। तो इस आईसी को हम यहाँ से निकालेंगे और फिर देखते हैं। सो गाइज हमने जो है चार्जिंग आईसी को निकाला है और यहाँ पे दो रजिस्टर को भी निकाला है, क्योंकि रजिस्टर जो है आपस में शॉर्ट होता है वो, ठीक है, तो इसलिए रजिस्टर को भी निकाला है। और फिर भी हम यहाँ पे चेक कर रहे हैं तो देखिए कि शॉर्ट जो है वो अभी भी बना हुआ है, फुल शॉर्ट है, ठीक है। पावर के पीछे जो वीपीएच लाइन है कैपेसिटर, वो दोनों तरफ से शॉर्ट आ रहा है, मतलब शॉर्टिंग जो अभी हमारा ऐसे कैसे ही है, ठीक है। चार्जिंग आईसी हमने निकाला लेकिन उससे कोई असल जो है मसला हल नहीं हुआ। चलिए हम उसके बाद में चलते हैं पावर आईसी की तरफ और उसके बाद पावर आईसी को हम निकालेंगे।
सो गाइस पावर आईसी को भी हमने निकाल लिया है और अभी हम यहाँ पे डीसी मशीन से और जो हमारा वीपीएच लाइन है उस पर हम यहाँ पे डीसी मशीन से कनेक्ट करेंगे। तो मैं कनेक्ट किया, अभी भी यहाँ पे शॉर्ट आ रहा है और जैसे कि कोशिश कर रहा हूँ देखने का कि कोई पार्ट हिट हो और वो हमें नज़र आए, लेकिन ऐसा कहीं पे भी नहीं है। पूरे प्लेट को जैसे कि मैं यहाँ पे हाथ लगा के देख रहा हूँ कि कोई कैसा कोई गर्म गर्माहट, लेकिन बिल्कुल भी यहाँ पे हिट बिल्कुल भी नहीं है। सो गाइस हमने चार्जिंग आईसी, पावर आईसी ये सब निकाला, लेकिन इससे भी शॉर्टिंग हमारा नहीं निकला है, ठीक है। तो अभी देखिए हम आगे क्या करने वाले हैं और किस मोड पे जो है हम चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने मल्टीमीटर में चेक किया तो यहाँ पे अभी भी जो है फुल शॉर्ट है। तो गाइज अभी हम क्या करेंगे कि सबसे पहले जितने भी यहाँ पे कैपेसिटर हैं, ठीक है, हो सकता है इनमें कैपेसिटर कोई ऐसा शॉर्ट हो और वो हिट भी ना हो, तो जितने भी कैपेसिटर लगे हुए हैं जो ग्राउंड आ रहे हैं दोनों तरफ, उन कैपेसिटर को हम निकाल के चेक करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने काफ़ी देर चेक किया और कैपेसिटर निकाला, तो यहाँ पे जो मैं दिखा रहा हूँ सिम ट्रे के पीछे यहाँ पे एक कैपेसिटर था और वो दोनों तरफ से बिप था, उसको निकालने के बाद में जो है ये शॉर्टिंग हटा है। तो कैपेसिटर यहाँ पे है था, लेकिन फिर भी यहाँ पे हिट नहीं हो रहा वो, क्योंकि कई बार कैपेसिटर कुछ ऐसे होते हैं जो फुल शॉर्ट होते हैं लेकिन हिट बिल्कुल भी नहीं होते वो, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे ही था और इसको हमने निकाला है और उसके बाद यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ कि ये देखिए यहाँ पे 300 के आसपास में जो है रीडिंग आ गया, मतलब कि जो शॉर्ट था, ठीक है, वीपीएच लाइन वो अभी अच्छे से रीडिंग दे रहा है। तो जो प्रॉब्लम था वो हमारा एक कैपेसिटर था, ठीक है, उसको हमने निकाल दिया। और अभी हम जो आईसी को या कॉइल को जैसे कि हमने निकाला था चेक करने के लिए, उन सभी को हम वापस से लगा देंगे।
सो गाइज़ वापस से हमने जो आईसी को निकाला है, वापस से उसी लगा दिया है ठीक से। तो इसके बाद जो है हम यहाँ पे जो है ऑन करने का कोशिश करेंगे कि शॉर्टिंग निकल गया है, अभी ऑन होता है या नहीं होता है वो हम आपके सामने देख रहे हैं। तो जैसे कि मैंने मदरबोर्ड को फिक्स किया और पावर को किया तो यहाँ पे ऑन हो चुका है सेट। सो गाइस ऑन होने के बाद में आपको दिखा दें कि यहाँ पे कौन सा जो है मॉडल है। तो सॉफ्टवेयर वर्जन पे क्लिक किया और आप देख सकते हैं सी पी एच इक्कीस उनासी, ठीक है।